हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Teleperformance कंपनी के ग्रुप डिस्कशन राउंड में आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो Teleperformance कंपनी में जनरली अगर आप किसी भी एग्जीक्यूटिव पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो Teleperformance में सबसे पहले आपके लिए ग्रुप डिस्कशन राउंड का एक ईमेल आता है। अब जीडी राउंड की अगर बात करें तो ग्रुप डिस्कशन में आपको कैसे प्रिपेयर करना है बिल्कुल सटीक तरीके से आपको बताता हूँ। बहुत ज्यादा ईजी है, आपको कुछ भी नहीं करना। अगर आपका ग्रुप डिस्कशन राउंड होने वाला है सो आपको सिंपली सबसे पहले क्या करना है कि आपको कुछ रिसेंट पाँच टॉपिक्स लेने हैं, जिसमें मैं अभी आपको एक एग्जांपल के थ्रू पाँच टॉपिक्स बता देता हूँ। ऐसे आप कोई भी पाँच टॉपिक्स ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि जनरली क्या होता है ना कि टॉपिक तो आपको वहीं पे ऑन पॉइंट मिलेगा, बट यहाँ से भी आप लेकर जा सकते हो। तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो पहला है एजुकेशन सिस्टम, ठीक है, OTT versus theatre, AI in modern time और वर्क फ्रॉम होम इम्पैक्ट और कोविड nineteen situation in India. Suppose ये पाँच टॉपिक मैंने आपको लिख दिए, ऐसे पाँच टॉपिक आपको कोई भी ले लेने हैं, ठीक है, जो कि रीसेंट हो और अभी के कंटेंट से मैच करते हो। अब ऐसे पाँच टॉपिक्स लेकर आपको क्या करना है कि दो तीन चीजें जो आपको अपने दिमाग में रखनी है ये है कि अगर ग्रुप डिस्कशन पे अगर आपको बोलने का मौका मिलता है, मतलब जब आप बोलोगे तो आपको दो चीज तीन चीजें दिमाग में रखनी होती हैं। पहली कि आप जो भी बोल रहे हो उस पर बैलेंस थॉट रखो, बैलेंस, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपके पास टॉपिक आया ओटीटी वर्सेस थिएटर, तो ना ओटीटी की पूरी तारीफ करनी है ना थिएटर की पूरी तारीफ करनी है। मतलब अगर किसी भी चीज का कोई भी कंपैरिजन हो रहा है तो आपको दोनों को बैलेंस में लेके चलना है कि भाई ओटीटी में ये चीजें अच्छी हैं और थिएटर में ये चीजें अच्छी हैं, ठीक है। पहला पॉइंट तो ये हो गया। जैसे कि वर्क फ्रॉम होम इंपैक्ट है, तो वर्क फ्रॉम होम के ना बुराई करनी है और ना तारीफ करनी है। जब तक बैलेंस थॉट लेके चलोगे वो चीज सही होगी। आपको हमेशा उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज एटलीस्ट एक एक आप बोल सकते हो कि वर्क फ्रॉम होम का ये एडवांटेज हुआ है कि हम अपने फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से घर में काम कर लेते हैं, जिससे मेंटल स्ट्रेस कम रहता है। और डिसएडवांटेज क्या हो गया कि गेट टुगेदर कम हो पाता है, कलीग से कम मिल पाते हैं। तो आपको बैलेंस आउट कर देनी है चीजें, ये नहीं कि किसी एक चीज के फेवर में जाके अपन अड़ गए कि ये चीज बहुत अच्छी है या ये चीज बहुत बुरी है। तो इससे क्या होता है ना, आपके थॉट्स को ये रिजिड दिखाता है कि आपके जो थॉट्स है ना वो रिजिड है, मतलब आप अपनी बात से हिलते नहीं हो, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर आपको क्या करनी है कि जब भी आप ग्रुप डिस्कशन में जा रहे हो तो आपको किसी भी व्यक्ति को रूडली इंटरप्ट नहीं करना है, ठीक है। रूडली इंटरप्ट का क्या मतलब है, कई लोग क्या होता है ना कि सब्जी मंडी की तरह चिल्ला चोट मचाना चालू कर देते हैं उसमें, ठीक है। तो वो एक बहुत ही गलत मैनर्स होते हैं। अगर आप किसी भी व्यक्ति से डिसएग्री करते हो तो आपको आराम से बोलना है sorry but I disagree with the point, या फिर आई डिसएग्री विद this.
I have a valid point like this, okay. तो पोलाइटली डिसएग्री करिए और अपने थॉट को बाद में दीजिए कि मुझे ऐसा लगता है कि इस थॉट से मैं डिसएग्री करता हूं और मेरा थॉट इसमें ये है, ठीक है। चिल्ला चोट नहीं मचानी है। दूसरी बात, अगर दो या दो लोग आपस में बात कर रहे हैं या तीन लोग आपस में बात कर रहे हैं तो बार-बार बीच में इंटरप्शन नहीं करना है, ठीक है। इंटरप्शन, अगर आप इंटरप्शन करोगे बार-बार बीच में तो ये दिखाएगा कि आप मतलब आप में पेशेंस नहीं है, आप दो लोगों के बारे में सुन नहीं सकते। तो आपको सुनना भी है और बोलना भी है। अब ये तो सुनने की बातें हो गई, अब बोलना कैसे? तो ग्रुप डिस्कशन में जनरली क्या होता है कि बोलने का मौका नहीं मिल पाता है जब ज्यादा बच्चे होते हैं। तो क्या करना है कि अगर कोई भी एक व्यक्ति बोल रहा है, अगर कहीं भी दो सेकंड का गैप होता है तब तक आप अपने थॉट प्रोसेस में चलाना हो कि आप क्या बोलना चाहते हो, और जैसे ही अगर कोई व्यक्ति बोलना चुप करता है वैसे ही आप स्टार्ट कर दो अपना बोलना, ठीक है। जिससे क्या होगा, आपका इंटरप्शन भी नहीं होगा और आप एकदम से पॉइंट अपना रख भी पाओगे। दूसरी बात, एक तरीका और होता है बोलने का, वो कि अगर कोई व्यक्ति दूसरा बोल रहा है, अगर आप उससे थॉट से डिसएग्री करते हो तो उसको उसकी बात को पहले बोलने दो, और जब ऐसा लगता है कि वो अपनी बात को लगभग पूरी खत्म करने जा रहा है, then you can start talking by so I disagree with this point and then put your point, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति लगातार बोल रहा है और उसके बीच में आपने इंटरप्ट करके बोलना स्टार्ट कर दिया, that will be a debate situation, not group discussion, okay. So वो चीज एक अच्छी पॉइंट नहीं होती है। सो ऐसे आपको बोलना स्टार्ट करना है। अब ये जो मैंने पांच टॉपिक्स ले लिए हैं, इस पे आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं। जैसे ग्रुप डिस्कशन के लिए प्रिपेयर करना है, जस्ट 20-20 सेकंड का आराम से प्रिपेयर कर लो, इससे आपके माइंड में बिल्कुल ताजा समझ में आ जाएगा कि अगर आपको कोई भी टॉपिक पे बोलना होता है तो कैसे बोलना होता है, वो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। सो स्टार्टिंग विथ कोई भी टॉपिक ले लेते हैं, जैसे कि एआई इन मॉडर्न टाइम ले लेते हैं, चलो ठीक है, अभी सामने। और मैं आपको बताऊंगा जैसे अगर मुझे ये टॉपिक प्रिपेयर करना हो जस्ट, क्योंकि देखो ग्रुप डिस्कशन में ज्यादा से ज्यादा अपन टाइम लेके चलें, दो तीन मिनट का अपन टाइम लेके चलते हैं, जिसके हिसाब से हमको प्रिपरेशन करनी है। तो अपन की प्रिपरेशन कैसे होती है ना, आप कोई भी चीज अगर इन टॉपिक्स को प्रिपेयर कर रहे हो, तीन पार्ट्स में डिवाइड करो, इंट्रो, ठीक है, बीच में आता है कंटेंट, लास्ट में आता है conclusion. What is intro? So अगर आप एआई के बारे में बोलना चालू करोगे तो इंट्रो में क्या आ जाएगा कि मॉडर्न एआई, मॉडर्न एरा में एआई लगातार बढ़ती जा रही है, एआई का इंपैक्ट जैसे हमने चैट जीपीटी में देखने को मिला है, या फिर प्रेजेंटेशन टूल्स या वीडियो एडिटिंग या फोटो जनरेशन में एआई आजकल हेल्प कर रही है। तो ये हो गया इंट्रोडक्शन में। कंटेंट में क्या आ गया, कंटेंट में अपन सारा चीज कवर कर देंगे कि एआई से अभी मॉडर्न टाइम में क्या इंपैक्ट्स हो रहे हैं, क्या इंपैक्ट्स नहीं हो रहे हैं, ठीक है, फ्यूचर के लिए कितनी खतरनाक है, जो भी आप बोलना चाहो वो पूरे थॉट्स आ जाएंगे कंटेंट में। और कंक्लूजन में क्या आएगा, बैलेंस आउट करना, मतलब एआई किस चीज के लिए एडवांटेजेस है और किस चीज के लिए डिसएडवांटेजेस है, वो आ जाएगी कंक्लूजन में। इतने में आपका पूरा टॉपिक हो गया कवर। अगर आप ये पांच टॉपिक ऐसे कवर कर लोगे ना, मेरी बात मानो, कल जैसे ग्रुप डिस्कशन चालू होगा आपका दिमाग अपने आप चलने लगेगा कि आपको कैसे आंसर ग्रुप डिस्कशन में करना है, ठीक है। सो I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.